Hello everyone, welcome back to my channel Beauty Secrets Hindi. कैसे हैं आप सब? होपफुली अच्छे होंगे, पॉजिटिव होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। If you have lot of hair problem, like आपके हेयर डैमेज हो चुके हैं, बाल पहले मोटे थे अब पतले हो चुके हैं, बालों में बिल्कुल भी शाइन नहीं है और बाल बहुत ज्यादा टूट रहे हैं, देन सबसे पहला काम आपको यहाँ पर करना है अपना शैम्पू चेंज करना है। आपको मार्केट के शैम्पू अवॉइड करने हैं, क्योंकि आप कोई भी शैम्पू लेते हैं मार्केट से या शॉप से, सब में केमिकल भरे हुए होते हैं। इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप अपना होममेड क्लींजर घर पर बनाएं। कैसे बनाएंगे डोंट वरी, मैं आपको बनाना सिखाऊंगी। इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा, एंड तक वीडियो को देखें। अगर आपने वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं, आइए जानते हैं what all needs to be done.
Homemade shampoo hair cleanser बनाने के लिए हमें कुछ चीज़ें घर से चाहिए होंगी। तो सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, बर्तन ले लेंगे और पहला इंग्रेडिएंट हमें यहाँ पर चाहिए होगा प्याज के छिलके। प्याज के छिलके बालों को सिर्फ बढ़ाते ही नहीं है बल्कि हमारे बालों में नेचुरल कलर देने का काम करते हैं। प्याज के छिलकों में प्याज से भी ज़्यादा सल्फर कंटेंट होता है, ये मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। और ये हमारे हेयर रूट से लेकर पूरे बालों को पोषण देने का काम करता है, जिससे हेल्दी तरीके से हेयर ग्रोथ होती है। जब बालों को सारा पोषण मिल जाता है तो वो लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग और थिक होते हैं। प्याज के छिलके इतने स्ट्रॉन्ग होते हैं कि ये गंजापन दूर कर सकते हैं और आपके खोए हुए बालों को वापस ला सकते हैं। दो से तीन प्याज के छिलके रिमूव करके पैन में मैंने डाल दिए। नेक्स्ट यहाँ पर आपको चाहिए होगा मुल्तानी मिट्टी। सबसे पुराना, सबसे अच्छा हेयर क्लींजर जिसको पुराने टाइम से लोग इस्तेमाल करते हुए आ रहे हैं। हम सभी जानते हैं कि शैम्पू जब नहीं हुआ करते थे तब लोग मुल्तानी मिट्टी से ही अपने बालों को धोते थे। मुल्तानी मिट्टी बालों में नेचुरल चमक लाने का काम करती है। ये स्कैल्प में हुआ dandruff infection properly clean out कर देती है और इसके अलावा मुल्तानी मिट्टी सर में ठंडक देती है, हेयर स्ट्रैंड्स को मजबूत करती है। तो पाउडर है तो आप पाउडर दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी का इसमें ऐड कर लेंगे। अगर आपके पास इस तरीके से मुल्तानी मिट्टी के टुकड़े हैं तो आप तीन से चार टुकड़े वो ऐड कर लेंगे। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर हम इसमें ऐड करेंगे three to four spoon rice चावल। चावल आप कोई भी ले सकते हैं जो भी आपके पास है। चावल में अवेलेबल स्टार्च बालों के डैमेज को रिपेयर करता है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा दो में हो चुके हैं, बालों में स्प्लिट एंड्स बार बार होते रहते हैं, तो उनको रिपेयर करने का काम चावल करता है। चावल में अवेलेबल एंटीऑक्सीडेंट विटामिन सी हमारे बालों का रूखापन खत्म करता है और उनमें अलग सी शाइन ऐड करता है। चावल ऐड करके एक ग्लास पानी हम इसमें डाल देंगे और 10 से 15 मिनट इसको गैस पर पकाने के लिए रख देंगे। यहाँ पर जब आप इसको पकाएंगे तो चावलों का स्टार्च पानी में चला जाएगा और प्याज के छिलकों की जितनी भी गुडनेस है, क्वालिटीज़ है, वो सारी पानी में चली जाएंगी। सो टाइम नोट कर लीजिए, पंद्रह मिनट इसको अच्छे से बॉयल कीजिए। उसके बाद गैस बंद करके इसको ठंडा होने के लिए रख दें। जब ये ठंडा हो जाएगा तब स्ट्रेनर से आपने इसका पानी छानकर अलग कर लेना है। गाइज ये सिर्फ पानी नहीं है, ये आपके बालों में क्या कमाल करने वाला है आप बिलीव नहीं करेंगे, क्योंकि ये हेयर क्लींजर शैम्पू की तरह बालों को साफ भी करेगा और कंडीशनर की तरह अपने के बालों में जो है सॉफ्टनेस भी लाएगा। हेयर टॉनिक की तरह आपके बालों को जड़ से मजबूत भी करेगा और उनको लंबा भी करेगा। अगर आप अपने बालों में ऑयल नहीं लगाते तब आप इसे ऐसे ही इस्तेमाल कर सकते हैं।
इससे आप अपना हेयर वॉश कर लीजिए और अगर आप ऑयल लगाते हैं तो आपको इसमें कोई भी माइल्ड शैम्पू एक चम्मच या दो चम्मच ऐड कर लेना है अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग। माइल्ड शैम्पू मैं इसलिए कह रही हूँ इस्तेमाल करने को क्योंकि माइल्ड शैम्पू में केमिकल कम होते हैं और ये आपके बालों को कम ड्राई करते हैं। तो कोई भी माइल्ड शैम्पू थोड़ा सा बालों में जो अच्छे से ऑयल को रिमूव कर दे वो आपने ले लेना है, उसमें ऐड करके इसको मिक्स कर लेना है। ये शैम्पू आप बनाकर पंद्रह से बीस दिन के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। वीक में दो बार तीन बार जब भी आप हेयर वॉश करते हैं, हेयर वॉश करने जाते हैं, तब आपने पूरे बालों को गीला कर लेना है और इस शैम्पू से अपने बालों को धोना है। इसकी खासियत यह है कि इसमें केमिकल नहीं है, homemade shampoo है, नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से बना है, तो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स की तो बात ही अलग होती है। ये हमारे बालों में पॉजिटिव रिजल्ट्स देते हैं और उनकी हेल्थ का भी पूरा ख्याल कर रखते हैं। अपना खुद का होममेड क्लींजर शैम्पू आप इस तरीके से घर में बना सकते हैं। मार्केट के शैम्पू इस्तेमाल करने की जगह आप अपना खुद का होममेड क्लींजर बनाएं, इस्तेमाल करें। उसके बाद जो डिफरेंस आपके होंगे मार्केट वाले शैम्पू इस्तेमाल करने के बाद और ये शैम्पू इस्तेमाल करने के बाद, वो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तब तक के लिए मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Stay happy and safe.